जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, आप सभी का एक बार फिर से Vijaypath Education के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। आज है 1 जनवरी 2024। सबसे पहले आप सभी को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। 2024 आपके लिए काफ़ी अच्छा गुजरे, आपकी, आपको सक्सेस जो है वो मिले, सरकारी नौकरी आपको मिले। सो, इसी के साथ हम आज की क्लास को जो है वो शुरू करने वाले हैं। करंट अफेयर December मंथ 2023 का आज हम कंप्लीट करेंगे। मंथली आपको करंट अफेयर की एक रेगुलरिटी में क्लास आपको दी जाती है। इससे पहले अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर ये 4 महीने हमने, अ, फास्टली जो है वो कवर किए थे। अब जो है वो December मंथ 2023 का एक कंप्लीट करंट अफेयर का सेशन मैं आपके लिए लेके आया हूं। साथ में आप हमारे साथ वीकली क्विज भी लगा सकते हैं। साथ-साथ में आपको वन लाइनर क्वेश्चन जो है वो वीकली जो है वो करवाए जाते हैं, ताकि आपकी December मंथ के जो 4 वीक हैं, 4 हफ्ते हैं, उनके सारे के सारे जो क्वेश्चन हैं वो आपके वन लाइनर फॉर्म में भी आपको प्रोवाइड करवाए जाएं। आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे आप डेली डेली जो है वो प्रैक्टिस कर सकते हैं। सो <clears throat> स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। करंट अफेयर आपको बाइलिंगुअल मिलेगा। इसमें आपके बैंकिंग, SSC, Defence, रेलवे या फिर जो भी हिमाचल गवर्नमेंट एग्जाम रहते हैं उन सभी को ये हमारा सेशन कवर करेगा। Vijaypath Defence Education को आप सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब चैनल को। डेली शाम आठ बजे, आठ बजे रात को डेली जो है वो आपकी एक प्रैक्टिस मॉक पेपर जो है वो लगाया जाता है, जिसमें Hindi, English, GK, current affair, general science, math, reasoning, हर किसी के 10-10 क्वेश्चन जो हैं वो आपसे डिस्कस किए जाते हैं। क्योंकि मॉर्निंग में आप अपनी प्रैक्टिस कीजिए, आप जहाँ पे कोचिंग, अ, लेते हैं, ऑनलाइन करते हैं, ऑफलाइन करते हैं या फिर सेल्फ स्टडी करते हैं, आप खुद रीड कीजिए। और शाम को Vijaypath Education के ऊपर रात 8 बजे जो है वो आप डेली जुड़िए, अपने उस, अ, <clears throat> तैयारी को चेक कीजिए कि कितने आपके जो है वो तैयारी जो है वो आपकी सही हुई है हमारे डेली मॉक पेपर के साथ। स्टार्ट करते हैं आज की इस बेहतरीन क्लास को। सबसे पहले कुछ एमसीक्यू के ऊपर डिस्कस करेंगे, उसके बाद वन लाइनर क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है, किस राज्य पुलिस ने अपना व्हाट्सएप चैनल शुरू किया है? तो ऐसी कौन सी राज्य पुलिस है, स्टेट पुलिस है, जिसने अपना एक व्हाट्सएप चैनल शुरू किया है? देखिए, फेसबुक पेज आप सभी ने सुना है, ट्विटर हैंडल आपने सुना है, लेकिन व्हाट्सएप की मुहिम जो है वो उत्तर प्रदेश के द्वारा जो है वो शुरू की गई है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नीचे इसकी डिस्क्रिप्शन में डिटेल दी जाती है, आप उसको भी रीड कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ पाने के लिए आप जो है वो हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ साथ हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और उसके साथ आप हमारा ऐप डाउनलोड कीजिए, जहां पे आप इसकी पीडीएफ के साथ साथ अपनी क्विज जो है वो भी आप कंटिन्यू कर सकते हैं, डेली, मंथली या फिर ईयरली।
देखिए, इसमें बताया गया कि यूपी पुलिस <clears throat> ने आपराधिक एवं कानून व्यवस्था की घटनाओं की जानकारी देने के लिए जो है एक व्हाट्सएप चैनल जो है वो शुरू किया है। इन्होंने एक व्हाट्सएप ग्रुप जो है वो बनाया है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आपके लिए बनता है। दिसंबर 2023 का करंट अफेयर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में एक्सचेंजर ने किस शहर में जनरेटिव एआई स्टूडियो जो है वो खोला है? कहाँ पे स्टूडियो जो है वो खोला गया है? तो बेंगलुरु में खोला है, क्योंकि आप सभी जानते हैं इलेक्ट, इलेक्ट्रॉनिक सिटी के नाम से जो है वो हम इसे जानते हैं। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी जो है वो सबसे पहले कहाँ आएगी? बेंगलुरु में ही आएगी। तो जनरेटिव एआई स्टूडियो की स्थापना बेंगलुरु में की गई। स्टूडियो का प्राथमिक कार्य एक ऐसा स्थान प्रदान करता है जहां पे एक्सचेंजर का डाटा और एआई टीम जनरेटिव एआई पर आधारित समाधान विकसित करने के लिए ग्राहकों के साथ मिलकर जो है वो काम कर सकती है। तो ये आ, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो है वो नई मुहिम जो है वो चलाई गई है। नेक्स्ट देखिए, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? तो जनवरी में जो है ये आपका आयोजन हो, होगा खेलो इंडिया यूथ गेम्स, ये जो है वो तमिलनाडु में किया जाएगा। Right answer option number D इसका सही है। तो केंद्रीय युवा कार्यक्रम मंत्री जो हैं या फिर खेल मंत्री जो हैं वो जो कि हिमाचल से बिलोंग करते हैं, अनुराग सिंह ठाकुर, चेन्नई में खेलो इंडिया यूथ गेम्स के आधिकारिक लोगो, जर्सी, शुभंकर और थीम जो उनकी गीत है उसको जो है वो इनके द्वारा लॉन्च किया गया। छठा संस्करण जो है वो छठी बार जो है ये करवाए जाएंगे। 19 से 31 जनवरी तक जो है वो ये गेम्स जो है वो होंगे। तो तमिलनाडु के चार शहर कौन-कौन से हैं? चेन्नई, त्रिची, मदुरई और कोयम्बटूर, यहाँ पे जो है वो किए जाएंगे। और इससे पहले जो है ये कहाँ पे किए गए थे उनकी डिटेल भी जो है वो आपके पास दी गई है। तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन जो है वो तमिलनाडु में किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे हाल ही में F I H, F I H का मतलब है कि जो हॉकी महासंघ है उसके द्वारा प्लेयर ऑफ ईयर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो प्लेयर ऑफ ईयर अवार्ड जैसे क्रिकेट में दिया जाता है, शतरंज में दिया जाता है, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, इन सभी गेम्स के लिए प्लेयर ऑफ अवार्ड जो है वो दिया जाता है। तो player of the year award से जो है वो हॉकी के लिए अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे हार्दिक सिंह जी को जो है वो ये दिया गया है। भारत के ये रहने वाले हैं, भारत की हॉकी टीम के जो हैं ये प्लेयर हैं और 2023 में जो है वो इनको ये अवार्ड जो है वो दिया गया है। बाकी डिटेल आप यहाँ पे साथ साथ में दी गई, इसको आप रीड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रामीण विकास मंत्रालय ने स्वयं सहायता समूह के उत्पादों की पहुंच बढ़ाने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा एक नई मुहिम जो है वो चलाई गई है। जो भी स्वयं सहायता समूह होते हैं, यानी कि जो छोटे-छोटे उत्पाद बनाते हैं, जैसे अगर मैं Kangra की ही बात करूं, Kangra की चाय है या फिर बांस का अचार है या फिर जो छोटे-छोटे उत्पाद जो हैं वो छोटी-छोटी फैक्ट्रियां जो लगाई जाती हैं, इंडस्ट्रियल एरिया जो छोटे-छोटे होते हैं, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने जियो मार्ट के साथ जो है वो समझौता किया है, यानी कि उसको एक नेशनल लेवल के ऊपर जो है वो उसको सेल किया जा सके। तो ऑप्शन ए जियो मार्ट इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, साइंस से रिलेटेड जुड़ा हुआ क्वेश्चन। नेशनल मैथमेटिक्स डे जो है वो हर साल 22 दिसंबर को मनाया जाता है और प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी के द्वारा जो है ये घोषणा की गई थी कि 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस जो है वो मनाया जाएगा। 2012 में ये घोषणा की गई थी और इस दिन जो है वो श्री निवास रामानुजन, जो कि आप समझ सकते हैं इंडियन मैथमेटिक्स के फादर हैं, आप उसको उस तरीके से उन, उन तरीके से जान सकते हैं, जिन्होंने जो है वो काफ़ी ज़्यादा थ्योरम जो है वो बताई थी कि शून्य को शून्य से काट दिया जाए तो कितना बचता है। आपने इनकी मूवी जो है वो देखी होगी यूट्यूब के ऊपर, काफ़ी ट्रेंडिंग पे इनके जो शॉर्ट वीडियोस हैं वो रहती हैं। तो उनकी जयंती के ऊपर जो है वो नेशनल मैथमेटिक्स डे जो है वो 22 दिसंबर को हर साल मनाया जाता है। इनसे रिलेटेड जो मूवी है वो आप ज़रूर देखिए, साइंस में इंटरेस्ट आपका क्रिएट होगा, मैथ आपको काफ़ी अच्छा लगेगा, इंटरेस्टिंग लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने हाल ही में किस जल क्षेत्र में स्वदेशी गाइडेड मिसाइल तैनात की है? तो हाल ही में भारतीय नौसेना के द्वारा एक मिसाइल तैनात की गई है, उस मिसाइल का नाम जो है वो भी आपसे यहाँ पे पूछा जा सकता है। तो आ, समुद्री डकैती की घटना को रोकने के लिए जो है वो अदन की खाड़ी क्षेत्र, जिसको हम गल्फ ऑफ एडेन के नाम से जो है हम जानते हैं, यहाँ पर जो है वो स्वदेशी मिसाइल विध्वंसक जिसका नाम है उसको तैनात किया गया है। और ये जो है लाल सागर और अरब सागर के बीच एक प्राकृतिक समुद्री लिंक जो है वो बनाता है, जहां से समुद्री डकैती की घटना को रोकने के लिए जो है वो इंडियन NAVY के द्वारा ये मिसाइल तैनात की गई है। किस केंद्रीय मंत्री ने दो दिवसीय जनजाति केंद्रीय कार्यक्रम आदि व्याख्यान का उद्घाटन किया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीमें रहती हैं उनसे आपके क्वेश्चन जो है वो बनेंगे ही बनेंगे। अर्जुन मुंडा जी के द्वारा ये किया गया है और केंद्रीय मंत्री हैं, केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री हैं अर्जुन मुंडा, इन्होंने दिल्ली में जो है आदि व्याख्यान कार्यक्रम का जो है वो उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व बैंक ने किस राज्य में 300 मिलियन डॉलर के कार्यक्रम को मंजूरी दी है? वर्ल्ड बैंक के द्वारा तमिलनाडु में, हाल ही में तमिलनाडु में 300 मिलियन डॉलर के कार्यक्रम को जो है वो क्या दी गई है, मंजूरी दी गई है। आप किसके लिए दिया गया 300 मिलियन डॉलर? काफी बड़ा अमाउंट है, किस चीज के लिए दिया गया तो वो भी आपको समझना जरूरी है। 2 मिलियन लोगों को पानी और सीवरेज सेवाओं को और बेहतर बनाने के लिए जो है ये फंड जो है वो वर्ल्ड बैंक के द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व बास्केटबॉल दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 दिसंबर को ये मनाया जाता है। 21 दिसंबर आप याद रखिए। 22 दिसंबर को नेशनल मैथमेटिक्स डे मनाते हैं और 21 दिसंबर को विश्व बास्केटबॉल डे जो है वो मनाया जाता है। 1891 से जो है इसकी शुरुआत की गई थी, डॉक्टर जेम्स नाइस्मिथ के द्वारा जो है इसको शुरू किया गया था, उनकी याद में जो है वो इसको इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जो है वो मनाया जाता है। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने टैगोर साहित्य पुरस्कार जीता है? तो टैगोर साहित्य पुरस्कार जो है वो सुकृता पोल जी के द्वारा जो है वो जीता गया है। ये इनकी विनर जो है रही हैं और जो प्रसिद्ध लेखक थे, साहित्यकार थे रविंद्रनाथ टैगोर के नाम के ऊपर ये पुरस्कार जो है वो रखा गया है। और कवि आलोचक सुकृता पोल कुमार को उनकी पुस्तक सॉल्ट एंड पेपर के लिए छठा पुरस्कार जो है वो दिया गया है। ये चीज़ आप यहाँ पे ध्यान रखें। और इसमें क्या-क्या दिया जाता है वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पाँच सौ, सॉरी, पाँच हज़ार अमरीकी डॉलर का नगद पुरस्कार, एक टैगोर जी की प्रतिमा और एक प्रमाण पत्र, एक सर्टिफिकेट जो है वो उनको दिया गया। हाल ही में जारी इंडेक्स के अनुसार भारत में काम करने के लिए कौन सा राज्य जो है वो सबसे पसंदीदा बना है? एक नई रिपोर्ट जो है वो जारी की गई है, इंडिया स्किल्स रिपोर्ट 2024। तो उसके लिए जो है वो केरल को सबसे बेहतर राज्य माना गया है काम करने के लिए। और यहाँ पे जितने भी भारत के युवा हैं वो काफ़ी अच्छा आ, काम जो है वो यहाँ पे करते हैं, उनका पसंदीदा स्थान जो है ये बना है। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। हाल ही में किस एयरपोर्ट के टर्मिनल 2 को विश्व स्तर पर शीर्ष सुंदर एयरपोर्ट के रूप में मान्यता मिली है? तो बेंगलुरु एयरपोर्ट को ये मान्यता दी गई है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर रहेगा। हाल ही में रसायनों पर VGGS 2024 प्री समिट सेमिनार कहाँ आयोजित किया जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके लिए, क्योंकि रसायनों से जुड़ा हुआ ये क्वेश्चन आपके लिए है। और गुजरात में जो है वो इसका सेमिनार जो है वो चलाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने कक्षा 8 के छात्रों को टैब वितरित की शुरुआत की है? तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी जी के द्वारा जो है ये शुरुआत की गई है। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं और कक्षा एट्थ के विद्यार्थियों को टैब देने की शुरुआत इन्होंने की है। और चार लाख चौंतीस हजार दो सौ पिचासी छात्रों को जो है वो ये टैब जो है वो दिया जाएगा। तो एक नई मुहिम जो है वो आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा चलाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2024 में भारत के गणतंत्र दिवस समारोह के लिए किस देश के राष्ट्रपति को आमंत्रित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि 26 जनवरी को हमारा गणतंत्र दिवस मनाया जाएगा। हमारा जैन आज जो है वो शुरू हो गया है, आज फर्स्ट जैन है। दिसंबर 2023 का करंट अफेयर हम डिस्कस कर रहे हैं पूरे मंथ का, और 2024 में 26 जनवरी 2024 में फ्रांस के राष्ट्रपति जी को जो है वो आमंत्रित किया गया है। तो आपके फ्रांसीसी राष्ट्रपति जी का नाम क्या है? इमैनुअल मैक्रो को गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया है। इससे पहले जो हमारा जी ट्वेंटी सम्मेलन किया गया दिल्ली में, वहां पर भी फ्रांस के राष्ट्रपति जो थे वो आए थे। और ये क्वेश्चन आपके जो आपका अभी हाल ही में एग्जाम कंडक्ट करवाया गया Army के द्वारा, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल का जो आपका एग्जाम था, क्लास सिक्स्थ का जो एंट्रेंस एग्जाम था, आरएमएस का जो पेपर कंडक्ट करवाया गया, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। सिक्स्थ लेवल के देखिए, सिक्स लेवल का जो आपका पेपर था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जो जी ट्वेंटी सम्मेलन हुआ तो फ्रांस के राष्ट्रपति जो भारत आए थे उनका नाम क्या था। तो यहाँ से थोड़ा सा आप कोरिलेट जो है वो आप कर सकते हैं क्योंकि फ्रांस के राष्ट्रपति जी को जो है वो आमंत्रित किया गया है 26 जनवरी 2024 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो 23 दिसंबर को नेशनल फार्मर्स डे या फिर किसान दिवस जो है वो मनाया जाता है। भारत के पांचवें जो प्रधानमंत्री थे श्री चौधरी चरण सिंह जी, उनकी जयंती के दिन को जो है वो पूरे देश में नेशनल फार्मर्स डे के रूप में जो है वो मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के पांचवें प्रधानमंत्री ये रहे थे। 1979 से 1980 तक इन्होंने जो है वो देश की सेवा की और किसानों के हित में काफ़ी ज़्यादा काम इन्होंने किया, इसलिए इनकी जयंती के ऊपर जो है वो किसान दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र ने किस वर्ष को कैमलिडस का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है? तो कैमलिडस जो है उसको कब घोषित किया गया? 2024 में। संयुक्त राष्ट्र ने दुनिया भर के लोगों के जीवन में कैमलिडस के महत्व को, देखिए ये पशु यहाँ पे आप देख रहे हैं, इसका नाम है कैमलिडस। इसके महत्व को उजागर करने के लिए जो है वो अंतर्राष्ट्रीय कैमलिब कैमलिडस ईयर जो है वो घोषित किया गया 2024 को। इसके बारे में लोगों को जागरूक होना चाहिए और ये जो हैं वो किसकी प्रजाति के हैं आप ये समझ सकते हैं। ऊंट, ऊंट को जो है वो जाना गया है। विश्व के 90 से अधिक देशों में जो है ये पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य सरकार mission investigation at the rate 75 दिन शुरू करेगी? तो देखिए अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों है, देखिए यहाँ पे mission investigation at the rate 75, आपने अभी कुछ टाइम पहले जो है वो ट्रेंडिंग पे एक वीडियो जो थी वो चली थी, आ, उनका नाम था Ankit, seventy five day hard challenge. अगर आपने सुना है तो 75 डे हार्ड चैलेंज की एक वीडियो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग पे रही थी। तो वहीं से ये आइडिया जो है वो बिहार सरकार को मिला है और उन्होंने 75 डे एक चैलेंज लिया है कि हम क्या करेंगे, इन्वेस्टिगेशन करेंगे। तो देखिए बिहार पुलिस को 10 मिशन जो है वो सौंपे गए थे डीजीपी आरएस भट्टी के द्वारा। इसकी शुरुआत 1 जनवरी को जो है वो होगी और 75 दिनों तक जो है ये इन्वेस्टिगेशन चलेगी। और इसके अकॉर्डिंग जो है वो जो राज्य की जो राज्य की पॉपुलेशन है उसको जो है वो और ज़्यादा मदद जो है वो राज्य की पुलिस के द्वारा जो है वो मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गुजरात सरकार ने किस शहर से शराब प्रतिबंध हटाया है? तो गुजरात में गिफ्ट सिटी नाम का जो शहर है वहां से शराब पर प्रतिबंध जो है वो हटा दिया है। तो यहाँ पे Gujarat in, international finance tech city, जिसको गिफ्ट सिटी के नाम से जानते हैं, यहाँ पे गुजरात गवर्नमेंट ने शराब पर प्रतिबंध हटा दिया और इसे राज्य भर में लागू होने से निषेध में जो है वो छूट दे दी। पूरे गुजरात में जो है वो शराब पर प्रतिबंध लगाया गया है, लेकिन अभी गिफ्ट सिटी में जो है वो इसको इसकी बैन को जो है वो हटाया गया है। वह राज्य होने के नाते जहां महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था, तो उसके उपलक्ष्य पर, क्योंकि महात्मा गांधी जो, जो कि राष्ट्र के बापू के रूप में जिनको हम जानते हैं, तो गुजरात में मादक पेय पदार्थों के निर्माण, भंडारण, बिक्री और खपत पर जो है वो वहाँ की सरकार ने पूरी तरह रोक जो थी वो लगा दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष Padma Vibhushan doctor B B Mohini Giri का अभी हाल ही में निधन हो गया। ये कितने वर्ष के थे? तो 86 वर्ष के थे। राष्ट्रीय महिला आयोग जो है वो दिल्ली में स्थित है और इसके जो पूर्व अध्यक्ष थे उनको पद्म भी, पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था, जिनका नाम था doctor B B Mohini Giri. Important question आप यहाँ पे ध्यान में रख सकते हैं। उन्नीस सौ पचानवे से उन्नीस सौ अठानवे तक राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष पद पर जो थी वो ये रही थी और इन्होंने महिलाओं और बच्चों की शिक्षा, रोजगार, वित्तीय सुरक्षा के लिए काफी काम इनके द्वारा किया गया था। किस बैंक ने हीरा उद्योग के लिए प्रथम प्रोग्राम शुरू किया है? तो इंडस बैंक के द्वारा शुरू किया गया है। पेटीएम जो है वो भी इंडस बैंक के साथ साझेदारी करता है, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। पेटीएम में जब भी आप पैसा डिपॉजिट करवाते हैं तो इंडस बैंक के द्वारा ये साझेदारी की जाती है। और इंडस बैंक ने भी हाल ही में हीरे उद्योग के लिए अपना एक नया प्रोग्राम शुरू किया है। नेक्स्ट, किसे मिस कॉन्टिनेंटल इंटरनेशनल 2023 का ताज दिया गया है? आस्था रावल को ये अवार्ड जो है वो मिला है। और यहाँ पे बाकी डिटेल जो है वो आप इसको रीड कर सकते हैं। क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है ये। नेक्स्ट है, आ, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने किसानों को ट्रैक्टर का तोहफा दिया है? तो देखिए नई यूनिक चीज जो है वो यूपी गवर्नमेंट के द्वारा की गई है, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। तो मुख्यमंत्री किसान उपहार योजना, मुख्यमंत्री किसान उपहार योजना के अंतर्गत जो है वो एक लॉटरी की फॉर्म में एक स्कीम रखी गई थी, जिसमें ड्रॉ निकलने पर प्रथम पुरस्कार जो था वो ट्रैक्टर निकाला गया और उस कार्यक्रम में उस किसान को जो है वो सोनालिका 35 ट्रैक्टर जो है वो भेंट किया गया। ये कंपनी का नाम है सोनालिका 35, ये ट्रैक्टर जो है वो भेंट किया गया। तो अभी तक यूपी में जो है वो दो किसानों को ये भेंट किया गया है। नेक्स्ट है, सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? 25 दिसंबर को मनाया जाता है। और किसकी याद में? तो अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्म दिवस के ऊपर जो है वो सुशासन दिवस मनाया जाता है। अटल बिहारी वाजपेयी जी को आप, इनकी पूरी स्टोरी को आप जो है वो एफएम के ऊपर या फिर जो ऑडियो बुक्स आजकल आती हैं यूट्यूब के ऊपर आप ज़रूर सुनिए, क्योंकि इनके जो काम करने का तरीका था काफ़ी यूनिक था। तो मैं इनकी एक छोटी सी बात आपको यहाँ पे बताता हूँ। अटल बिहारी वाजपेयी जी ने 1998 और 99 के आसपास जो है वो, जहाँ तक मेरे को याद है, आ, इन्होंने जो है वो भारत का दूसरा न्यूक्लियर टेस्टिंग बॉम्ब जो है वो शुरू किया था। न्यूक्लियर बॉम्ब जो है वो शुरू किया गया था इनके द्वारा।
तो हाँ, इनके द्वारा 1998 और 99 के आसपास न्यूक्लियर का जो है वो प्रोग्राम टेस्टिंग के लिए कि एटम बॉम्ब हम किस प्रकार से उसको यूज़ कर सकते हैं, उसको इनके द्वारा जो है वो शुरुआत की गई थी उस टेस्ट के लिए। उससे पहले जो है एक बार पहले भी इंडिया ने जो है वो अपना टेस्ट जो है न्यूक्लियर बॉम्ब के लिए किया था, लेकिन इनके शासन में ये जब इन्होंने फिर से किया तो पाकिस्तान को जो है वो कहीं ना कहीं से खबर मिल गई थी कि इंडिया जो है वो आपके ऊपर अटैक कर सकता है, क्योंकि वहाँ पे टेस्टिंग जो है वो होने वाली है। तो जब पाकिस्तान से जो है वो सॉरी यूएसए से जो है वो कॉल इनको आया कि पाकिस्तान को जो है वो पता चल गया है, तो इन्होंने जो है वो उस टाइम जवाब दिया था कि मैं पूरे भारत का, मैं पूरे भारत का 25% हिस्सा जो है मैं उनको कुर्बान कर दूँगा अगर हम इंडिया जैसे आ, मेरा बोलने का मतलब क्या है, ये पाकिस्तान है, ये इंडिया है। अब इंडिया ने क्या किया, नेशनल टेस्ट कर लिए न्यूक्लियर बॉम्ब के, और पाकिस्तान को जब ये पता चला तो वहां पे खलबली मच गई। तो पाकिस्तान ने क्या बोला कि हम इंडिया के ऊपर अटैक कर देंगे, हम इंडिया के ऊपर अटैक कर देंगे क्योंकि हम इंडिया को वो न्यूक्लियर बॉम्ब टेस्ट नहीं होने देंगे। तो पाकिस्तान ने इसकी खबर कहाँ पहुंचा दी, यूएसए के पास पहुंचा दी, और यूएसए ने इंडिया वालों को कॉल किया, प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी को कॉल किया कि पाकिस्तान वालों को जो है वो पता चल गया है, आप अपना न्यूक्लियर जो है वो टेस्ट ना करें। तो उस समय इंडिया के जो प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी जी ने काफ़ी साहस से अपना जवाब उनको दिया कि मैं पूरे भारत का 25% हिस्सा कुर्बान करने को तैयार हूं, लेकिन मैं आपको ये गारंटी देता हूं कि कल सुबह का सूरज जो है वो पाकिस्तान बिल्कुल ही नहीं देख पाएगा। तो काफ़ी साहस से जो है वो उन्होंने जवाब दिया था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे यहाँ पे बनते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी जी की पूरी स्टोरी जो है वो आप यूट्यूब के ऊपर ज़रूर सुनिए, काफ़ी क्रिएटिव नेचर के उनके थॉट आइडिया जो थे वो रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स है, ग्रैंड मास्टर 2023 चेन्नई का खिताब जो है किसको दिया गया है? तो गुकेश जी को जो है ये खिताब मिला है। ये आपका स्टेट लेवल का क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। नेक्स्ट है टेक्नो स्मार्टफोन अभी हाल ही में जो है वो लॉन्च किया गया है टेक्नो कंपनी के द्वारा। इसका ब्रांड एम्बेसडर जो है वो दीपिका पादुकोण जी को जो है वो बनाया गया है। और टेक्नो जो है वो एक चाइना की कंपनी है जिसकी शुरुआत 2006 में हुई थी और 70 से ज़्यादा देशों में जो है वो अपना ये प्रोडक्ट जो है वो बेचता है। विश्व बैंक ने हाल ही में यूक्रेन को कितने डॉलर की सहायता प्रदान की है? तो वर्ल्ड बैंक के द्वारा अभी हाल ही में 1.34 बिलियन डॉलर की सहायता जो है वो किसको मिली है? यूक्रेन को मिली है। ये क्वेश्चन आपके लिए आप जरूरी है। हाल ही में किस राज्य में इंट्रा डीसी ट्रक हेलीकॉप्टर सर्विस का उद्घाटन किया गया? तो उत्तर प्रदेश, यूपी के क्वेश्चन आपके एग्जाम में काफी ज्यादा बार पूछे जाएंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा आगरा से जो है वो मथुरा की गोवर्धन तक राज्य की पहली इंट्रा डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सेवा का उद्घाटन किया गया है, मतलब एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट की तरफ। और कब किया गया? पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के जयंती के दिन। और उनकी जयंती कब मनाई जाती है? अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया 25 दिसंबर को। 25 दिसंबर को कौन सा दिवस? सुशासन दिवस मनाया जाता है। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है, दिवंगत न्यायमूर्ति माधव रेड्डी पर विशेष डाक कवर जारी किया जाएगा। ये किस राज्य के पूर्व राज्यपाल थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के ये रहने वाले थे। इनकी हाल ही में जो है वो सौवीं वर्षगांठ जो है वो 27 दिसंबर को जो है वो मनाई गई। और उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़े ने जो है वो 27 दिसंबर को इनके सौवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य पर विशेष डाक कवर जो है वो जारी किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन से बाहर निकालने का फैसला किया है? तो अंगोला इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? अनमोल खरब के द्वारा ये जीता गया है। राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 अभी हाल ही में गुवाहाटी में हुई और इसमें जो है वो बैडमिंटन प्रतियोगिता में अनमोल खरब ने जो है ये अवार्ड जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निमोनिया की रोकथाम के लिए किस राज्य ने सांस अभियान 2023-24 का शुभारंभ किया है? तो मणिपुर के द्वारा ये स्टार्ट किया गया है। केंद्रीय कल्याण मंत्री मणिपुर के जो राज्य स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री हैं डॉक्टर सपम रंजन सिंह ने हाल ही में मणिपुर की राजधानी इम्फाल में सांस अभियान 2023-24 को जो है वो शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्य सचिवों के तीसरे राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता कौन करेगा? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो है ये आ, किया जाएगा। इसका पहला सम्मेलन हिमाचल के 2000 हिमाचल में धर्मशाला में किया गया था 2022 में। दूसरा सम्मेलन 2023 में आ, दिल्ली में आयोजित किया गया और तीसरा तीन दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन जो है इसकी अध्यक्षता जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा की जाएगी और अभी तक इसकी, हाँ, ये अध्यक्षता जो है वो 28 से 29 दिसंबर तक जो है वो 2023 में की गई थी। पहला जून 2022 में धर्मशाला में, दूसरा जनवरी 2023 में और तीसरा 28 और 29 दिसंबर 2023 को हाँ दिल्ली में ही ये किया गया था। और इसका मेन जो फोकस था, मुख्य फोकस क्या था, ease of living, ease of living का जो था इसकी एक थीम जो है वो रखी गई थी। मुख्य इसमें क्षेत्र के बारे में चर्चा की गई, जैसे भूमि, बिजली, मकान, पेयजल और स्कूली शिक्षा। नेक्स्ट है, विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में सर्वाधिक रन बनाने वाले भारतीय बल्लेबाज कौन बने हैं? तो रन मशीन आप सभी जानते हैं, विराट कोहली। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपके क्रिकेट से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने हाल ही में किस राज्य के साथ 445 करोड़ के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं? देखिए फिर से यूपी का ही नाम यहाँ पे आया है, तो यूपी के द्वारा जो है ये बॉन्ड जो है वो बनाया गया है भारत इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ। नेक्स्ट है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस राज्य, किस राज्य में गंगा नदी पर 4.56 किलोमीटर लंबे नए पुल के निर्माण को मंजूरी दी है? तो बिहार में, बिहार इसका राइट आंसर रहेगा। बिहार में दीघा और सोनपुर को जोड़ने वाला जो पुल है जो कि गंगा नदी पर बना है, 4.56 किलोमीटर ये लंबा रहेगा और इसके निर्माण के लिए जो है वो तीन हज़ार चौंसठ करोड़ रुपए जो है वो खर्च किए जाएंगे। नेक्स्ट है, भारतीय नौसेना ने किस स्टील्थ गाइडेंस मिसाइल डिस्ट्रॉयर को शामिल किया है? तो आईएनएस इम्फाल को जो है ये शामिल किया गया है भारतीय नौसेना में। इसकी मंजूरी जो है वो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा जो है वो दी गई थी। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दूसरे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज कौन हैं? तो डेविड वार्नर इनका नाम है। आ, सबसे पहले स्थान पे जो है वो रिकी पॉन्टिंग आते हैं और दूसरे स्थान पे जो है वो कौन बने हैं? डेविड वार्नर बने हैं। नेक्स्ट है, भारत के पहले एआई सिटी के रूप में किसे विकसित किया जा रहा है? तो लखनऊ को जो है वो विकसित किया जा रहा है। नवाबों के शहर के नाम से इसको जाना जाता है। लखनऊ को भारत का पहला AI city, artificial intelligence city के रूप में इसे विकसित किया जाएगा। नोएडा पहले से ही आईटी के क्षेत्र में काफ़ी उभरा है, यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में काफ़ी उभरा है और लखनऊ को अब जो है वो आईटी हब के रूप में जो है वो विकसित किए जाने पर विचार किया जा रहा है। नेक्स्ट है, हाल ही में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? 24 दिसंबर को पूरे भारत में जो है राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस या फिर नेशनल कंज्यूमर डे जो है वो मनाया जा, जाता है। केंद्रीय कैबिनेट ने किस देश में हाल ही में भारत के महावाणिज्य दूतावास खोलने को मंजूरी दी है? तो न्यूजीलैंड इसका राइट आंसर रहेगा।
केंद्रीय मंत्रिमंडल किस देश के साथ प्रवासन और आवाजाही समझौते को मंजूरी दी है? तो इटली ने ये मंजूरी जो है वो दी है। नेक्स्ट है, कोटक महिंद्रा बैंक का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो कोटक महिंद्रा बैंक के जो नए अध्यक्ष रहेंगे वो हैं सी एस राजन। ये पार्ट टाइम इसके प्रेसिडेंट जो हैं वो रहेंगे। भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा इनको जो है वो मंजूरी दे दी गई है। इनकी नियुक्ति आज से 1 जनवरी 2024 से जो है वो दो साल की अवधि तक जो है ये चलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलआईसी ने हाल ही में किसे चीफ रिस्क ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया है? तो एस सुंदर कृष्णन को। एलआईसी जिसको भारतीय जीवन बीमा निगम के नाम से हम जानते हैं, एस सुंदर कृष्णन को चीफ रिस्क ऑफिसर के रूप में जो है वो नियुक्त किया गया है। और इन्होंने जो है वो प्रताप चंद पाइकराय का स्थान लिया। पहले जो चीफ रिस्क ऑफिसर थे जिसको सीआरओ के नाम से हम जानते हैं, तो सीआरओ जो थे पहले पर, प्रताप चंद पाइकराय थे और अब जो एलआईसी के नए सीआरओ बनेंगे सुंदर कृष्णन। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और एल I L I C जो है वो एक सार्वजनिक क्षेत्र की जीवन बीमा कंपनी है, लाइफ इंश्योरेंस कवर करवाती है और इसका हेड ऑफिस जो है वो मुंबई में स्थित है। किस राज्य में कार्बी युवा महोत्सव 2024 का आयोजन किया जाएगा? तो असम में ये आयोजन किया जाना है और भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा जो है वो सतारह जनवरी को ये असम में जो है वो कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट है, देसिया द्रविड़ के संस्थापक कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो आ, इनका नाम है विजयकांत, ये आप देख सकते हैं। अभिनेता से ये नेता बने हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी जो है वो काफ़ी शोक जो है वो जताया है। पार्टी से काफ़ी जुड़े थे। इनकी वाइफ जो थी प्रेमलता, उनको भी पार्टी में जो है वो प्रमुख एक सीट जो है वो दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन रेलवे कॉन्फ्रेंस एसोसिएशन ने रेलवे स्टेशन अयोध्या जंक्शन का नाम बदलकर क्या रखा है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जनवरी में जो है वो अयोध्या मंदिर की भी शुरुआत जो है वो होने वाली है। भगवान रामचंद्र जी को जो है वो एक नया स्थान जो है वो दिया जाएगा उनके मंदिर में। तो इस रेलवे स्टेशन का नाम जो है वो चेंज करके रखा गया है अयोध्या धाम। अयोध्या जंक्शन से इस रेलवे स्टेशन का नाम चेंज करके रखा गया अयोध्या धाम। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 30 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो है इस कार्यक्रम की घोषणा जो है वो की है। नेक्स्ट है, थोड़े से वन लाइनर क्वेश्चन को हम डिस्कस कर लेते हैं। जो भी हमने ऊपर अभी क्वेश्चन डिस्कस किए उन्हीं से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन रहेंगे, कुछ नए क्वेश्चन यहाँ पे बनेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन क्या रहेगा वन लाइनर फॉर्म में, एफ आई एच महिला goalkeeper of the year award किसने जीता है? तो सबिता जी के द्वारा जो है ये जीता गया है। और जो भी हमने अभी ऊपर क्वेश्चन डिस्कस किए हैं उनसे ही रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो आपसे यहाँ पर पूछे जाते हैं। तो अगर मैं आ, आ, मेल की बात करूं तो हार्दिक सिंह, जो कि मैंने आपको आई थिंक फोर्थ या फिफ्थ क्वेश्चन कराया था आज की इस क्लास में, उसमें हार्दिक सिंह जी का भी नाम था और वो प्लेयर ऑफ द अवार्ड के नाम से, प्लेयर ऑफ ईयर अवार्ड के नाम से उनको ये अवार्ड दिया गया था हार्दिक सिंह जी को। लेकिन यहाँ पे महिला की बात की गई है तो उनके साथ साथ 2023 में सबिता जी को जो है वो ये अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में एक्सचेंजर ने किस शहर में जो है वो एआई की शुरुआत जो है वो की है? नया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का स्टूडियो जो है वो खोला गया है। तो ये कहाँ पे खोला गया? बेंगलुरु में खोला गया है। कहाँ पे? बेंगलुरु में। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये आप ध्यान रखें। जेनेटिव एआई स्टूडियो खोला गया है कहाँ पे? बेंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने पहली बार पूंजीकरण में पांच ट्रिलियन का आंकड़ा छुआ है? तो एसबीआई बैंक ये आ, सबसे ट्रेंडिंग पे रहता है। भारतीय नौसेना ने अपनी स्वदेशी गाइड गाइडेंट मिसाइल तैनात की है कहाँ पे? गल्फ ऑफ एडेन में। समुद्री जो लुटेरे हैं उनसे बचने के लिए ये नौसेना के द्वारा जो है वो मिसाइल तैनात की गई है। नेशनल मैथमेटिक्स डे जो है वो 22 दिसंबर को मनाया जाता है। देखिए ये क्वेश्चन था, player of the year award से सम्मानित किया गया हार्दिक सिंह जी को। और अगर मैं फीमेल की बात करूं तो फीमेल में किसको दिया गया? सबिता, जो कि भारतीय हॉकी टीम की क्या है, गोलकीपर है। नेक्स्ट है, खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? तमिलनाडु में ये आयोजित किया जाएगा। इसके चार शहरों में आयोजित किया जाएगा। और जो खेल मंत्री हैं भारत के, उनका नाम है अनुराग सिंह ठाकुर। राष्ट्रीय गणित दिवस प्रतिदिन प्रति वर्ष किसके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? तो मैथ के काफी फेमस साइंटिस्ट आप उनको जान सकते हैं, श्रीनिवास रामानुजन। इनकी मूवी को आप ज़रूर देखें, काफ़ी प्रेरणा जो है, काफ़ी मोटिवेशन इनकी उस उनकी थिंकिंग से जो है वो हमें मिलती है। नेक्स्ट है, ग्रामीण विकास मंत्रालय ने स्वयं सहायता समूह के उत्पादों की पहुंच को बढ़ाने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो जो छोटे-छोटे इंडस्ट्रीज हैं उसको जियो मार्ट के साथ जो है वो जोड़ा गया है ताकि उनको इंटरनेशनल लेवल, नेशनल लेवल के ऊपर जो है वो पहुंचाया जा सके। किस केंद्रीय मंत्री ने आदि व्याख्यान कार्यक्रम का उद्घाटन किया है? तो अर्जुन मुंडरा मुंडा हैं, केंद्रीय जन जनजाति मंत्री हैं ये। नेक्स्ट है, हाल ही में विश्व बास्केटबॉल दिवस का मनाया जाता है। 21 दिसंबर को हम बास्केटबॉल डे मनाते हैं, 22 दिसंबर को हम मनाते हैं मैथमेटिक्स डे तेईस दिसंबर को हम किसान दिवस मनाते हैं, चौबीस दिसंबर को हम सुशासन दिवस मनाते हैं, पच्चीस दिसंबर को हम क्या मनाते हैं, क्रिसमस डे मनाते हैं। ये आपको पता होने चाहिए। दिसंबर के इंपॉर्टेंट डेज आपसे पूछे जा सकते हैं। किस एयरपोर्ट के टर्मिनल दो को विश्व स्तर पर शीर्ष सुंदर एयरपोर्ट के रूप में मान्यता मिली है, यानी कि काफी ब्यूटीफुल एयरपोर्ट है, तो उसको उसका नाम है बेंगलुरु एयरपोर्ट। बेंगलुरु एयरपोर्ट। रसायनों के ऊपर एक सेमिनार आयोजित किया जा रहा है जिसका नाम है V G G S दो हज़ार चौबीस प्री समिट सेमिनार आयोजित कहाँ किया जाएगा? गुजरात में आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट, अभी हाल ही में हमने ये भी पढ़ा था, गुजर मुख्यमंत्री ने आठवीं क्लास के छात्रों को टैब वितरण देने की शुरुआत की थी, तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगनमोहन रेड्डी के द्वारा ये शुरुआत की गई है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा या फिर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा सिर्फ टेंथ या प्लस टू तक के बच्चों को ही जो है ये अवार्ड दिया जाता है। अब एट्थ क्लास के बच्चों को भी टैब देने की सुविधा जो है वो शुरुआत की है आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जी के द्वारा। दो हज़ार चौबीस में गणतंत्र दिवस के लिए फ्रांस के राष्ट्रपति जी को क्या किया गया है, आमंत्रित किया गया है। नेक्स्ट है, यूनेस्को ने रामबाग गेट और प्राचीर को पुरस्कृत किया, तो कहाँ के रामबाग को पुरस्कृत किया गया है यूनेस्को के द्वारा? अमृतसर के। नेक्स्ट है, हाल ही में विश्व बैंक ने किस राज्य में 300 मिलियन डॉलर के कार्यक्रम को मंजूरी दी है? तमिलनाडु में ये कार्यक्रम मंजूर किया गया वर्ल्ड बैंक के द्वारा। और किस क्षेत्र के लिए? बिजली, पानी, उसके बाद उनके रहने के लिए जो घर हैं, उसके साथ साथ जो सीवरेज की समस्या है उसके लिए 300 मिलियन डॉलर जो फंड है वो वर्ल्ड बैंक के द्वारा तमिलनाडु को दिया गया। हाल ही में टैगोर साहित्य पुरस्कार किसके द्वारा जीता गया? सुकृता पोल के द्वारा जीता गया है ये। स्किल रिपोर्ट्स के अनुसार भारत में काम करने के लिए जो सबसे पसंदीदा राज्य है वो कौन सा है? वो है केरल। अभी हाल ही में N H S R C L के रूप में किसे नियुक्त किया गया? प्रमोद शर्मा जी को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में राजीव गांधी स्वरोजगार योजना कहाँ शुरू की गई है? हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा ये शुरू की गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सुक्खू गो सुक्खू सरकार के द्वारा ये स्टार्ट की गई है और कब शुरू की गई? अभी हाल ही में एक साल जो है वो पूरा किया गया सुक्खू सरकार के द्वारा। उसके उपलक्ष्य पर हिमाचल प्रदेश में राजीव गांधी स्वरोजगार योजना जो है वो शुरू की गई है, जिसमें जो अभी काफी ट्रेंडिंग पे है वो है जो हमारी पेट्रोल या डीजल की गाड़ियाँ हैं उनको बंद करने पे विचार है और जो इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियाँ हैं उनको स्टार्ट करने के ऊपर बात की गई है। नेक्स्ट है, बंधन बैंक को किस राज्य से ई गैस पोर्टल का राजस्व प्राप्त करने का अधिकार मिला है? तो असम इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, I T T F governing board के सदस्य के रूप में शामिल होने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो बीटा दानी।
नेशनल फार्मर्स डे कब मनाया जाता है? तेईस दिसंबर को मनाते हैं। और कैमलिडस का अंतर्राष्ट्रीय बर्ड घोषित किया गया है, यानी कि कैमल्स का ऊंट का 2024 का वर्ष घोषित किया गया। Mission investigation at the rate twenty seventy five, तो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था आपके लिए ये। बिहार मैंने आपको स्टोरी भी बताई। अंकित नाम है उनका, यूट्यूब के ऊपर काफ़ी फेमस हैं। राम राम सारे भाइयन हैं, इस तरीके से उनकी शुरुआत की जाती है। 75 हार्ड डे चैलेंज उनके द्वारा शुरू किया गया था, आप सभी उनको जानते हैं। उसी के, उन्हीं के उस बात को मद्देनजर रखते हुए बिहार सरकार के द्वारा मिशन इन्वेस्टिगेशन जो है वो शुरू किया गया है। हाल ही में गुजरात सरकार ने किस शहर से शराब प्रतिबंध हटाया है? तो गिफ्ट सिटी। वैसे पूरे गुजरात में शराब बैन है, लेकिन अभी हाल ही में गिफ्ट सिटी में जो है वो वहाँ से शराब के प्रतिबंध को हटा दिया गया है। पूर्व अध्यक्ष जो कि राष्ट्रीय महिला आयोग की रही थी डॉक्टर बी बी मोहिनी गिरी, इनका हाल ही में निधन हो गया। 86 ईयर्स की जो थी ये रही थी। 95 से लेके जो है वो 1998 तक इन्होंने जो है वो अपना कार्यकाल जो है पूरा किया था। राष्ट्रीय महिला आयोग कहाँ पे है? नई दिल्ली में है, ये भी आप ध्यान रखिए। किस बैंक ने हीरा उद्योग के साथ अपना नया प्रोग्राम शुरू किया है? तो इंडस बैंक ने। पेटीएम के साथ भी इसकी काफ़ी साझेदारी रहती है। नेक्स्ट है मिस कॉन्टिनेंटल इंटरनेशनल दो, दो हज़ार तेईस का ताज मिला है, आस्था रावल को ये दिया गया है। नेक्स्ट है हाल ही में किसे मरणोपरांत वीर चक्र से सम्मानित किया गया? बिनोय राय चौधरी जी को सम्मानित किया गया। भारत सरकार ने कब तक परमाणु ऊर्जा क्षमता 7480 से बढ़ाकर बाईस हजार चार सौ अस्सी मेगावाट करने की शुरुआत की है? तो 2032 तक ये कार्य पूरा कर दिया जाएगा। किसने महानदी कोलफील्ड लिमिटेड के सीएमडी का पदभार संभाला है? उदय ए काउल इसका राइट आंसर है। 2023 में राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप हुई थी, इसमें महिला एकल का खिताब किसे दिया गया था? अनमोल खरब को ये दिया गया था। आई थिंक यहाँ पे महिला नहीं होगा, यहाँ पे होगा पुरुष, थोड़ी सी टाइपिंग एरर है, एक बार क्वेश्चन को चेक जरूर कीजिएगा। किस देश ने पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन से बाहर निकालने का फैसला किया है? अंगोला इसका राइट आंसर है। इंट्रा डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर की शुरुआत की गई है उत्तर प्रदेश के द्वारा। और वर्ल्ड बैंक ने अभी यूक्रेन को जो है वो सहायता प्रदान की है एक दशमलव तीन चार बिलियन डॉलर की, तीन चार बिलियन डॉलर की सहायता जो है वो शुरू की है। टेक्नो स्मार्टफोन ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया है दीपिका पादुकोण जी को। चेन्नई ग्रैंड मास्टर 2023 का खिताब जो है वो डोमा राजू गुकेश जी के द्वारा दिया गया। नेक्स्ट है भारत के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़े ने अभी हाल ही में एक डाक कवर जारी किया गया है, ये किसकी याद में रहेगा?
माधव रेड्डी जी की याद में जो है ये रहेगा। ये गवर्नर भी रह चुके हैं। मुख्य सचिवों के तीन दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा की गई। अभी दिसंबर में ही ये सम्मेलन जो है वो हुआ है। इसका फर्स्ट सम्मेलन जो है वो धर्मशाला में किया गया था 2022 में। नेक्स्ट है, विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में सबसे अधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? विराट कोहली। और अगर इंटरनेशनल क्रिकेट की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाज बने हैं डेविड वार्नर, जो कि दूसरे नंबर के ऊपर रहेंगे। पहले नंबर पे ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज हैं रिकी पॉन्टिंग। नेक्स्ट निमोनिया की रोकथाम के लिए सांस अभियान शुरू किया गया था 2023-24 का मणिपुर गवर्नमेंट के द्वारा। हाल ही में भारत के महावाणिज्य दूतावास खोलने को मंजूरी दी गई है ऑकलैंड के द्वारा, यानी कि न्यूजीलैंड के द्वारा जो है ये मंजूरी दी गई है। भारतीय ओलंपिक संघ ने दैनिक मामलों को चलाने के लिए कितने सदस्यों की तर्थ समिति का गठन किया है? तो उसमें तीन सदस्य होंगे। भारत की पहली एआई सिटी के रूप में किसको विकसित किया जा रहा है? लखनऊ को। और अगर आईटी हब की बात करें तो गुड़गांव या नोएडा इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, अभी हाल ही में भारतीय नौसेना ने स्टील्थ गाइडेंस मिसाइल डिस्ट्रॉयर को शामिल किया है, तो आईएनएस इम्फाल इसका राइट आंसर रहेगा। गंगा नदी के ऊपर एक नया पुल बनने वाला है बिहार में, इसकी लंबाई रहेगी 4.56 किलोमीटर। नेक्स्ट है, भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ने जो है वो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के साथ जो है 445 करोड़ के अनुबंध के ऊपर जो है वो हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस जो है 24 दिसंबर को मनाया जाता है, ये भी मैंने आपको बता दिया, नेशनल कंज्यूमर डे। नेक्स्ट है, अभी हाल ही में अयोध्या जंक्शन का नाम जो है वो चेंज करके इसका नया नाम रखा गया अयोध्या धाम। रेलवे स्टेशन है यूपी में ये, इसका नया नाम रखा गया है Ayodhya Dham. Next, Punjab national bank ने क्यूआईपी या फिर एफपीओ के जरिए कितने करोड़ की पूंजी जुटाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? नया क्वेश्चन है, पिछहत्तर सौ करोड़ रुपए राइट आंसर है रहेगा। कार्बी युवा महोत्सव 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? असम में, यह भी होना है। और नेक्स्ट है, देसिया द्रविड़ कड़कम के संस्थापक कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो विजयकांत, बीजेपी से ये संबंध रखते थे। चीफ रिस्क ऑफिसर यानी कि सीआरओ अभी नए नियुक्त किए गए हैं एलआईसी के द्वारा, उनका नाम है सुंदर एस सुंदर कृष्णन। कोटक महिंद्रा बैंक का अभी पार्ट टाइम अध्यक्ष बनाया गया है सी एस राजन जी को। और केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इटली के साथ प्रवासन और आवाजाही समझौते को जो है वो मंजूरी दी गई है। कार्बी युवा महोत्सव कब मनाया जाएगा? असम में, अभी मैंने आपको बताया, और इसका उद्घाटन जो है वो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा किया जाएगा। हाल ही में भारत के नए उच्चायुक्त संतोष झा ने किस देश में पद भार ग्रहण किया है? तो श्रीलंका में इनका ये नया पदभार ग्रहण होगा। तो अभी तक हमने जो है वो दिसंबर मंथ की जो भी करंट अफेयर था उसको डिस्कस कर लिया। साथ में हमने इसकी जो एमसीक्यू क्वेश्चन थे उनको भी डिस्कस किया, जो वन लाइनर क्वेश्चन थे उनको भी हमने डिस्कस किया। तो इस पीडीएफ में आपको जो है वो बाइलिंगुअल क्वेश्चन रहेंगे। पहले हमने हिंदी में डिस्कस की, अब इंग्लिश में आप जो है वो यहाँ से क्वेश्चन को सारे कर सकते हैं। I hope आपको क्लास अच्छी लगी। जल्दी ही हमारा एच पी टैट 2024 का नया बैच जो है वो स्टार्ट होने वाला है। उसकी जल्दी ही क्लासेस जो हैं उसकी स्टार्ट हो जाएंगी Vijaypath Education के द्वारा। आप इस नंबर के ऊपर जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर आप हमें कमेंट करके बताएं और डेली शाम आठ बजे आप हमसे जो है वो जुड़ सकते हैं Vijaypath Education के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर। डेली शाम आठ बजे आपकी एक मल्टीपल सब्जेक्ट के प्रैक्टिस की क्लास आपके लिए लगाई जाती है विजय सर जी के द्वारा। आप उसको देखना ना भूलें, क्योंकि उसमें आपके लेवल के क्वेश्चन आपको डिस्कस करवाए जाते हैं, जिसमें डिफरेंट आपके सब्जेक्ट रहते हैं, math, Hindi, English, reasoning, general science, GK, Himachal GK, India GK, world GK, current affair, different आपके सब्जेक्ट रहते हैं। तो डेली टेन टेन क्वेश्चन जो है वो आपके डिस्कस करवाए जाते हैं। आप उस वीडियो को ज़रूर देखें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। जल्दी ही मैं नेक्स्ट क्लास के साथ आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।